आरे बचो मैं हूँ गुरूनितेस और आप देख रहे हैं अपना चैनल गुरूनितेस01 आज हम लोग एंसे आटी चाप्टर फाइब डाटा हेंडलिंग इससाइस 5.3 क्लास एट से क्वेशन नम्मर वन देखने जा रहा है क्वेशन नम्मर वन काता है कि लिस्ट आउटकॉम यू कन सी इंदीज एक्सपेरिमेट्स ए स्पिनिंग विल्स तो यह एक स्पिनिंग विल्स आपको दिया हुआ है जिसमें लिखा हुआ है कि 1 A B C D and A तो इसको जब आप खुमाईएगा तो यह जो है इसका आउटकॉम यह एरो के सामने आएगा वो क्या-क्या आ सकता है तो आपको आउटकम क्या-क्या आएगा या तो A आएगा या तो B आएगा या तो C आएगा या तो D आएगा और फिर से या तो A आएगा तो इसको हम नहीं ले सकते हैं तो हमारा आउटकम आएगा A B C D ठीक है यहाँ E नहीं है यहाँ A है इसलिए आप A B C D E नहीं लिख सकते ह है आप लिखेंगे A, B, C, T मतलब टोटल पॉसिबल आउटकम है ठीक है इस एक्सपरिमेंट में अगर एक ही बात करेगा तो एक के लिए तू एक के लिए ये दो बार आएगा ठीक है तो उसके लिए अगर बात करेगा तो ए दो बार आएगा लेकिन पांच हिस्सा है तो इसम आप करेगा तौ 1-2, F 2003 होगा अगर प्रोबाइबिलिटी आप से पुछेगा सी की बात करेगा तो 1-έ पहला क्वाइन और दूसरा क्वाइन तो इसमें हेड आए और इसमें भी हेड आए यह पॉस्बलिटी दूसरा यह हो सकता है कि इसमें हेड ही आए और इसमें क्या है टेल आए तीसरा क्या हो सकता है अब तो यह हेड हेड आ गया है तो इसमें टेल आए और इसमें भी टेल है कि इसमें टेल आए और इसमें हेड तो पॉसिबल आउटकम क्या-क्या हो जाएगा तो हेड हेड या हेड टेल या टेल या टेल है तो यह आपका पॉसिबलिटीज है आउटकम्स आने का प्राइब नमर तो आप लोग जानते हैं नेच्वरल नमर्श जो हता है वो तीन भाग में डिवाइड किया जाता है एक भाग होता है 1 दूसरा भाग होता है और तीसरा भाग होता हूता है तो 2357 dot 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 part नम्बर होता है और composite नमबर होता है क्या 4 6 8 9.00 composite number होता है मतलब जिसका केवल एक factor हो which have only one factor which is known as one which have more than which have only two factors which is prime number and which have more than two factors which is composite number तो पहला का एक आता है कि अप प्राइम नमबर तो प्राइम नमबर क्या होगा डाईड आप देखिव येगा colline क्या होता है डाई में 6 faces होता है 6 faces होता है उसमें 1,234,56 लिखा होता है यहां one यहां two यहां three इसके opposite में four यहां five और इसके opposite में six लिखा लगा होता है तो इसमीद से प्राइब नंबर्स कौन होगा इसमीद से प्राइब नंबर डूस्ट एक इस और 5 हो सकता है 1st का A का answer होगा which is not a prime number अगर composite number बोलता तो आपका answer 4 और 6 होता but not a prime number तो prime number नहीं है तो कुछ भी हो सकता है प्राइम को छोड़के तो 1, 4, 6 ये 3 होगा 1st के B का answer हो जाएगा 1, 4, और 6 इसका हो जाएगा 2, 3, 5 2nd का A काता है कि A number greater than 5 तो वैसा number जो 5 से बड़ा हो 5 से बड़ा 5 से 5 से बड़ा हो A number greater than 5 तो 5 से बड़ा एक से लेके 6 तक में कौन सा number होगा तो केवल 6 होगा जो 5 से बड़ा है इसका second part काता है A number which is not greater than 5 तो वैसा number 1, 2, 3, 4, 5, 6 में काता है a number which is not greater than 5 not greater than 5 का मतलब क्या हुआ कि 5 से बड़ा नहीं होना चाहिए तो 5 से छोटा कुछ भी हो जाएगा 1, 2, 3, 4, 5 यह जो होगा यह 5 से छोटा हो जाएगा तरीक होता है कि find तरीक है यह बोलता है probability of the pointer stopping on D in question 1 question 1 नहीं हम लोग देखे थे यह question 1 नहीं है इस pointer के बारे मैं बात कर रहा है कि इसको D पे रुकने का क्या probability है तो हम इसका section देखेंगे पहले question में भी discuss किये थे कि 1, 2, 3, 4, 5 total event है 5 ठीक है और D पे आने का chance क्या है 5 बार में 1 बार तो इसका answer क्या हो जाएगा 1 by 5 1 by 5 इसका answer हो जाएगा ठीक है इसका second part काता है probability of getting an ace from a well-suffered deck of 52 playing cards तो आप playing cards देखते हो जाएगा उसमें 4 color होता है ठीक है 4 color होता है 4 color के 13-13 cards होते है जिसमें A को ace बोला जाता है ठीक है A होता है K होता है King Q होता है Queen J होता है Jack और उसी तरह से फिर 1 से लेके 10 तक होता है तो 10 और 3 यह cards ठीक है तो इसकी एक कुल मिलाके 13 card होता है 1 को 1 को ही A बोला जाता है और इसी को ace बोला जाता है तो 4 color होता है ठीक है Diamond Spades Heart इसी तरह से 4 color होता है Hindi में उसको काला पान, लाल पान चिडिया, इटिया यह सब बोलते है तो अब काता है 52 playing cards में से Ace आने काता है 4 color का 4 Ace होगा तो total 52 cards होगा है ना और Ace कितना होगा ठीक है तो अगर हम इसको लिखेंगे तो लिखेंगे number of sorry probability of probability of getting Ace equals to total number of Ace upon total card तो total number of Ace कितना होगा 4 अपन total card कितना होगा 52 यह 13 times में कट जाएगा equals to 1 by 13 इसका answer हो जाएगा उसी तरह से probability of getting red apple तो यह जितना RR लिखा हुआ है बुक में आपको बनाया हुआ है यह 1 2 3 4 5 और total apple कितना है 1 2 3 4 5 6 7 तो probability of C के लिए probability of probability of getting red apple apple बराबर होगा total number of apples upon total number of red apples upon total number of apples तो इसका मदलो हो जाएगा red apple कितना है 5 और total number of apple कितना है 7 तो इसका answer क्या हो जाएगा 5 upon 5 upon 7 इसका answer हो जाएगा 5 upon 7 ठीक है तो फूर काता है number 1 to 10 are written on 10 separate slips one number on one slip एक से लेके 10 तक का numbers को है जो एक पेस पे एक एक पेस पे लिखा हुआ है एक एक स्लीप पे लिखा हुआ है one selected 10 तक kept on a box mixed well उसको एक बक्से में रख दिया गया और बढ़िया अच्छे से मिला दिया गया ठीक है one slip is chosen from the box without looking into it लब एक box उसमें से एक स्लीप को खीचा जा रहा है बीना देखे हुए तो possibilities क्या है getting a number 6 तो अगर हम लिखते हैं one selected 10 तक one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten तो six आने का probability क्या है six तो एक ही है तो यह probability क्या होगा कि number six total number upon total required number upon total number तो required number क्या है एक है one और total number कितना है ten तो probability क्या होगा one by ten यह आपका answer हो जाएगा getting a number less than six तो less than six क्या हो जाएगा one, two, three, four, five यह सारा number क्या हुआ six से छोटा होगा one, two, three, four, five तो यह सारा number क्या हुआ six से छोटा होगा अब total number of कितना हो गया one, two, three, four, five और total कितना है one से लेके ten तक ten तो क्या हो जाएगा इसका probability क्या हो जाएगा total of number five upon total number of event ten तो यह क्या हो जाएगा one by two इसी तरह से आप इसमें भी लिख सकते हैं total number of outcome total required number भी लिख सकते हैं यह लिख सकते हैं आप probability बराबर probability बराबर total outcomes अपन टोटल नंबर ओफ इवेंट्स ठीक है उसी तरह से इसका सेक्षन का कोश्चन नंबर सी है कोश्चन नंबर सी कहता है कि गेटिंग नंबर ग्रेटर दैन सिक्स तो सिक्स से बड़ा आपको क्या क्या नंबर आ सकता है तो टोटल कितना आएगा चार आएगा तो इसका प्रोबैबिलिटी क्या होगा फिर वाई टोटल नंबर ओफ आउटकम्स अपन टोटल नंबर ओफ इवेंट्स तो यह क्या हो जाएगा इसका आप इसमें टोटल नंबर ओफ आउटकम्स के जगह आप इसमें यह भी लिख सकते हैं तोटल नंबर ओफ फेवेरेबल इवेंट्स अपन टोटल नंबर ओफ इवेंट्स यह से लिखता है गेटिंग वन डिजित नंबर तो बंस लेके 10 तक में 9 1 digit number होता 1 2 3 4 5 6 7 8 9 इसका probability लिखना है तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि total number of favorable events upon total number of events तो favorable events कितना है 9 और total number of events कितना है 10 तो इसका answer क्या हो जागा 9 upon 10 5 करता है if you have a spinning wheel with three green sectors एक spinning wheel है जिस में तीन green sector एक तो मालो ये तीन green sector है जी जी ठीक है one blue sector एक जो है वो blue sector ठीक है and one red sector एक जी ठीक है अब काता है what is the possibility of getting a green sector तो green sector possibility of getting a green sector तो आप क्या पले है total number of events तो favorable events कितना है एक दो तीन तो यह हो जाएगा कि what is the probability of getting a non blue sector तो non blue sectors के लिए आप क्या किजेगा non blue sectors मतलब वैसा number जो वैसा sector जो किसी color का हो चाहे वो red हो चाहे green हो उससे कोई बहस नहीं है blue नहीं होना चाहिए non blue का मतलब होता है blue नहीं होना चाहिए तो इसके second part में हम लोग क्या करेंगे कि जब non blue के लिए हम लोग निकालेंगे तो वही काम करेंगे total number of total number of favorable outcomes upon total number of outcomes तो यह क्या हो जाएगा एक तो तीन चार फोर सेक्टर ऐसा है जो non blue है और total कितना है five तो answer हो जाएगा four upon five okay find the probability of event in question number two question number two में हम लोग आते हैं काता है when a die is thrown list of outcomes ठीक है list of outcomes of an event of getting a prime number तो आपको question number two में हम पहले जैसे बताये थे कि die में six faces होता है जिस पर आता है one two three four five और six पता है एक प्राइम नंबर तो प्राइम नंबर के बारे में आपको बताये थे कि one प्राइम नंबर नहीं होता है टू प्राइम नंबर होता है थ्री प्राइम नंबर होता है और five प्राइम नंबर होता है तो इसमें जब हम करेंगे कि probability निकालेंगे कि एक प्राइम नंबर का probability क्या होगा तो प्राइम पराबर होगा टोटल नंबर ओफ है टोटल नंबर ओफ है फेवरेबल आउटकम अपाँ टोटल नंबर ओफ आउटकम्स तो यह क्या है तीन बार जो है वो प्राइम नंबर देता है टोटल नंबर ओफ आउटकम्स क्या है 6 तो यह हो जाएगा 1 बाइ 2 सेकंड कोश्चन कहता है पहला का सेकंड कि not a prime number तो prime number कौन सर नहीं होगा तो 1 prime number नहीं होगा 4 prime number नहीं होगा 6 prime number नहीं होगा तो फिर उसी तरह से total number of favorable events upon total number of outcome favorable event 3 outcome 6 तो इसका भी answer हो जाएगा 1 by 2 उसी तरह से काता है सेकंड का एक काता है कि a number greater than 5 वह ऐसा number जो 5 से बड़ा हो तो 5 से बड़ा क्या होगा 1 होगा, 2 होगा, 3 होगा, 4 होगा और 5 होगा यह पांचों number 5 से बड़ा है तो इसका probability क्या हो जाएगा 5 तो टोटल number of events कितना है 6 तो answer क्या हो जाएगा 5 upon 6 और इसका second part काता है कि a number is not greater than a number is greater than sorry, यह number is greater than 5 तो यह सारा नहीं होगा 5 से बड़ा तो एक ही number है 6 तो इसका answer हो जाएगा 1 upon 6 तेका है फिर उसी तरह से लिखेंगे probability बराबर, total number of favorable outcomes upon total number of events तो greater than 5 के बड़ एक event है तो वो जाएगा 1 और total number of event है 6 तो answer हो जाएगा 1 by 6 यह होगया दूसरा का A और दूसरा का B जो है वो कता है number is not greater than 5 वैसा number जो पांच से बड़ा नहीं है तो पांच से बड़ा कौन नहीं है 1 नहीं है, 2 नहीं है, 3 नहीं है, 4 नहीं है, 5 नहीं है तो यह क्या हो जाएगा 5 upon 6 यह इसका probability हो जाएगा ठीक है उमीद है आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक करें, कॉमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें मैं हूँ गुरुनितेज और आप देख रहा है अपना यूट्यूब चैनल गुरुनितेज जीरो बाइ तैंक यू